Hello everyone, welcome to my channel. चलिए हम bride of holychen के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करते हैं। पिछले पार्ट में हमने देखा था weiying ने वांगजी से कहा था, मैं तो तुम्हें कई सालों से जानता हूँ। तो चलिए अब हम weiying के फ्लैशबैक को देखेंगे। weiying ने आगे बताना शुरू किया, फ्लैशबैक स्टार्ट होता है। चौदह साल का वांगजी एक बार साई टाउन अपने अंकल और ब्रदर के साथ गया हुआ था। वे तीनों टॉयज़ की शॉप में रुके थे। चिरैन ने दोनों lan ब्रदर्स के लिए टॉयज़ खरीदे थे। तभी वांगजी को एक बच्चे की चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है। उसने तुरंत उस तरफ देखा तो एक बच्चा कुत्तों से बचकर भाग रहा था। उसके हाथ में कुछ था जिसे देखकर कुत्ते उस बच्चे के पीछे पीछा कर रहे थे। वांगजी ने उस बच्चे की मदद करने के लिए वहाँ चला गया। वांगजी ने उन कुत्तों को भगा दिया। वो लड़का डर से वांगजी के पीछे छुपा हुआ था। वांगजी ने उस बच्चे को आगे किया और कहा, वो कुत्ते चले गए, तुम डरो नहीं। तुम्हारा नाम क्या है? उस बच्चे ने कहा, ईंग। और उस बच्चे ने भी कहा, तुम्हारा नाम क्या है? वांगजी ने कहा, lan zhan। तब वांगजी ने आगे कहा, वो ईंग था, उसे मैंने अपना खिलौना भी दिया था। वांगजी ने कहा, हम्म, सॉरी weiying ने कहा, हम्म, पर तुम उसे कैसे जानते हो? वांगजी ने weiying से पूछा। क्योंकि ईंग और कोई नहीं, मैं था, weiying ने कहा। मैं वहाँ भेष बदल कर गया हुआ था, तुमने मुझे अपना खिलौना भी दिया था। तभी weiying ने अपने मैजिक से वो खिलौना वांगजी के सामने रख दिया, जो कि एक डॉल की शेप में था। तब वांगजी ने कहा, ईंग। weiying ने कहा, हम्म। weiying ने आगे बताना शुरू किया, तुम्हारे अंकल तुम्हें बुला रहे थे तो तुम मुझे अपना खिलौना देकर चले गए थे और जाते जाते तुमने कहा था फिर मिलेंगे ईंग। उस दिन के बाद से मैं हर रोज़ उस बाज़ार में आता था इस आस में कि तुम वहाँ आओगे, पर तुम नहीं आए। पर पाँच साल बाद तुम वहाँ अपने कुछ डिसाइपल्स के साथ और सर्वेंट सर्वेंट्स के साथ आए थे। तुम पूरे बदल चुके थे। वो छोटा सा लेंजा lan zhan अब बड़ा हो चुका था। तुम अपनी एटीन्थ बर्थडे के दिन वहाँ आए थे। मैं तुम्हें दूर से ही देख रहा था। तुम लोगों से हंस हंस कर प्यार से बातें कर रहे थे। उस दिन मुझे तुमसे पहली नज़र का प्यार हुआ था। तुम जिस तरह लोगों से बातें कर रहे थे उस ढंग से मुझे तुमसे प्यार हुआ था। प्यार की शुरुआत तो जब तुम चौदह साल के थे तभी से हो गई थी, पर जानने में मुझे थोड़ा वक्त लगा और अठारह साल में मुझे पूरा पता चल गया था कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। weiwuxian ने अपनी बात ख़त्म की। वो वांगजी को एक क्विक किस करता है। वो उसके बड्स को अपने माउथ में लेकर सक कर रहा था, कभी उन पर किस कर रहा था, कभी लिक कर रहा था। वांगजी को इतना प्लेजर फील हो रहा था कि वो मौन करने लगा। वो कुछ कहने की कोशिश कर रहा था पर कह नहीं पा रहा था। विंग उसकी नेवल से खेलने लगा था, उसकी नेवल पर अपनी टंग को रोल कर रहा था। वांगजी को इतना प्लेजर फील हो रहा था कि वो बता नहीं सकता था। विंग अब खेलते खेलते नीचे पहुंच गया, उसे वांगजी को भी पता नहीं चला। वांगजी ने हिम्मत से विंग से पूछा, मैं तुमसे पूछ सकता हूँ? विंग ने हम्म किया। वांगजी ने कहा, तो तुम मुझे पिछले ग्यारह साल से पसंद करते थे और मुझसे प्यार करते थे? अगेन विंग ने हम्म कहा। वांगजी ने कहा, क्या हम्म हम्म किए जा रहे हो, क्लियर से आंसर क्यों नहीं दे रहे? वांगजी ने गुस्से में कहा। वांगजी इस समय प्लेजर फील कर रहा था। उसने अपनी आंखें प्लेजर से बंद कर दी थी। जैसे ही इस बार विंग ने हम्म किया तो वांगजी ने आंखें खोलकर देखी तो वह देखकर चौंक गया, क्योंकि विंग ने उसे फुल न्यूड कर कर दिया था और वांगजी एक ओमेगा में कन्वर्ट हो चुका था। वहाँ वांगजी की पूरी बॉडी अब एक फेमिनन की तरह हो गई थी। वांगजी को विश्वास नहीं हो रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है। पहले वो एक अल्फा था, अब वो एक ओमेगा में बदल गया था। उसे अब समझ आ चुका था कि weiwuxian कोई कमज़ोर स्पिरिट नहीं है। उसने उसे प्रॉपर एक ओमेगा में कन्वर्ट कर दिया था। उस दिन के बाद से किसी को कुछ पता नहीं चला कि उस रात क्या हुआ, क्या नोबल लॉर्ड और holychen के साथ क्या हुआ था उस रात। लोगों ने कई सारी दंत कथाएं बन, बतानी शुरू कर दी। पहली दंत कथा थी जिसमें लॉर्ड वांगजी ने उस holychen को अपनी पावर से कैद कर लिया। कई कहते थे नोबल लॉर्ड ने holychen को मार दिया, कई कहते थे नोबल लॉर्ड ने holychen को अपनी दुल्हन बना दिया था, और कई कहते थे नोबल लॉर्ड ने खुद को holychen को सबमिट कर दिया था।
उस दिन के बाद गूसू बहुत डेवलप हो गया था। उस दिन के बाद से नोबल लॉर्ड को किसी ने नहीं देखा था, ना ही होलीचिंग को। दूसरी तरफ वांगजी एक महल में था। उसकी टमी ग्रो हो चुकी थी। तभी उसको पीछे से किसी ने हक किया और उसकी सैंडलवुड स्मेल को स्निफ करने लगा। वांगजी ने कहा, विंग तुम आ गए? पाउट बनाकर विंग वांगजी से कहता है, तुम मुझे पहचान गए। वैसे आज का दिन तुम्हारा वैसे आज का दिन तुम्हारा कैसा था? मेरा तो आज का दिन बहुत टायर्ड था। किंगडम का किंग काम संभालते संभालते मेरी हालत डाउन हो गई। तुम्हारी लोटस की स्मेल तुम्हारी लोटस की स्मेल को मैं दूर से भी पहचान सकता हूँ, वांगजी ने कहा। और जब तुम ग्यारह साल से अपने किंगडम का काम नहीं देखोगे तो तुम्हारा यही हाल होगा। ये कहकर वांगजी हंसने लगा। विंग भी स्माइल कर रहा था। तभी उसको दरवाजे से एक आवाज़ सुनाई दी, जो उन दोनों की तरफ मम्मा बाबा कहते हुए अंदर आ रहा था। वांगजी ने उस छोटे से बच्चे को गोद में उठाया और कहा, युवान तुम कहाँ थे? युवान ने अपनी टूटी फूटी आवाज़ में कहा, मम्मा मैं वो ये फ्लावर तोड़ने गया था, ये बहुत सुंदर था ना? विंग ने थोड़े गुस्से में कहा, तुम्हारे हाथ में कांटे चुभ जाते तो? युवान ने रुआसे होते हुए कहा, सॉरी बाबा। विंग ने अब तभी युवान के चीक्स पर किस किया और कहा, नोटी बच्चा। वांगजी अब विंग के सेकंड बेबी से प्रेग्नेंट था। वांगजी ने कहा, विश्वास नहीं हो रहा, मैं यहाँ वे किंगडम में हूँ और तुम्हारी ब्राइड बन चुका हूँ और साथ ही तुम्हारी एम्प्रेस और फुरेन भी हूँ। विंग ने हूँ किया और कहा, मुझे भी विश्वास नहीं हो रहा। विंग ने युवान और वांगजी दोनों को हक कर लिया था। अब हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है कि उस रात क्या हुआ। उस रात वांगजी जब ओमेगा में कन्वर्ट हो गया था तो विंग ने कहा था, तुम मेरी ब्राइड हो, तुम ऐसे ही थोड़े मर सकते हो। उस उस दिन विंग और वांगजी की शादी हुई थी और वांगजी विंग के साथ उसके वे किंगडम में आ गया था। दोनों ने अपनी वेडिंग नाइट को दोनों ने अपनी वेडिंग नाइट को बहुत अच्छे से स्पेंड किया था। वांगजी को विंग ने वे किंगडम की एम्प्रेस बना दिया था और घोषित भी कर दिया था। दोनों हर रात लगभग दो से थ्री राउंड सेक्स किया करते थे, जिसका नतीजा ये हुआ कि वांगजी फोर मंथ बाद विंग के बेबी से प्रेग्नेंट था। टाइम बीतता गया, नाइन मंथ भी हो चुके थे। वांगजी ने एक बेबी बॉय को बर्थ दिया था।
बाहर एक नैनी आके कहती है, बेबी और मदर दोनों हेल्दी हैं और वह रूम से बाहर चली गई। बेबी के बर्थ को अब दो से तीन मंथ हो चुके थे। दोनों ने बेबी की नेमिंग सेरेमनी की, जिसमें बेबी बॉय का नाम युआन रखा गया और उसका कर्टिसी नेम वे शिजोई था।